हरियाणा विधानसभा चुनाव से पहले एन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने कांग्रेस विधायक सुरेंद्र पंवार को सोनीपत से गिरफ्तार कर लिया। उनके बेटे को भी टीम ने हिरासत में लिया है। यह गिरफ्तारी माइनिंग से जुड़े एक मामले में हुई है, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत पाए गए थे। सुरेंद्र पंवार का कनेक्शन यमुनानगर के पूर्व इनेलो विधायक दिलबाग सिंह से जुड़ा हुआ था। ED को सुरेंद्र पंवार के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के ठोस प्रमाण मिले थे। इसके चलते उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। सुरेंद्र पंवार का खनन कारोबार हरियाणा और राजस्थान दोनों राज्यों में फैला हुआ है। लगभग 7 महीने पहले ED की टीम ने सोनीपत स्थित उनके सेक्टर 15 के आवास पर छापा मारा था। इस छापेमारी में टीम ने उनके घर में रखे दस्तावेजों की गहन जांच की थी। इससे पहले 4 जनवरी को ED ने माइनिंग कारोबारियों के 20 ठिकानों पर छापेमारी की थी। यमुनानगर में दिलबाग सिंह के महाराणा प्रताप चौक के पास स्थित ऑफिस, सेक्टर 18 में खनन एजेंसी के ऑफिस और कलेसर में उनके फार्म हाउस पर जांच की गई थी। साथ ही उनके करीबी संजीव गुप्ता, इंद्रपाल सिंह उर्फ बब्बल और ट्रांसपोर्टर गुरबाज सिंह के घर और ऑफिस पर भी टीम पहुंची थी। संजीव गुप्ता खनन और प्लाईवुड के कारोबार में दिलबाग सिंह के पार्टनर हैं और इंद्रपाल से रिश्तेदारी रखते हैं। इनके संतपुरा रोड स्थित घर पर भी छापेमारी हुई थी। गुरबाज सिंह पूर्व विधायक के चचेरे भाई हैं और उनके माझा पहलवान ट्रांसपोर्ट ऑफिस पर भी जांच की गई थी। लगभग 5 दिनों की छापेमारी के बाद 8 जनवरी को ED ने दिलबाग सिंह को गिरफ्तार कर लिया था। ED ने दावा किया था कि दिलबाग सिंह के घर से 5 करोड़ रुपए नकद और 3 सोने के बिस्किट, विदेशी शराब की 100 से अधिक बोतलें, विदेश में बनाई गई कई संपत्तियों के कागजात, 5 विदेशी राइफलें और 300 कारतूस बरामद किए गए थे। इसके बाद यमुनानगर में दिलबाग सिंह के खिलाफ आर्म्स एक्ट और एक्साइज एक्ट के तहत 2 केस दर्ज किए गए थे। हालांकि एक महीने बाद उन्हें जमानत मिल गई थी। आपको बता दें कि दिलबाग सिंह 2 बार इनेलो से विधायक रह चुके हैं। उन्होंने 2009 और 2014 में यमुनानगर सीट से चुनाव जीता था। दिलबाग सिंह हरियाणा की क्षेत्रीय पार्टी इंडियन नेशनल लोक दल के नेता अभय चौटाला के संबंधी हैं।